यह साल लोकसभा के चुनाव का साल है तो आया आज मैं आपको बताता हूँ कि लोकसभा क्या है और केसे बनती है यह लोकसभा लोकसभा भारती संसत का निचला सदन है लोग सभा वोटिंग के आधारपत चुनाप से चुने गए जन्ता के पिर्थिनिधियों से बनाई जाती है भारती सम्मिधान के अनुसार सदन में सदस्यों की अधिक्तम संख्या 550 तक हो सकती है जिसमें से 530 सदस्य बिभिनि राज्यों के और 20 सदस्य तक केंदर शाषित प्रदेशों का पिर्थिनिधित्व कर सकते हैं सदन में पर्याप्त प्रतिनिद्धित नहीं होने की सिथी में यदि चाहें तो दा अंगलो इंडियन कम्मिनिटी के दो प्रतिनिद्धियों को लोकसभा के लिए मनोनित कर सकते हैं लोकसभा की कार्यवधी पांच वर्षे परन्तु इसे समय से पूरु भंग किया जा सकता है सबसे पहली लोकसभा 13 माई 1952 को और 2014 में 16 भी लोकसभा चुनी गई थी और अब 2019 में हम 17 भी लोकसभा चुनेंगे अब आप यह सोच रहे होंगा कि आखिर ये लोकसभा का काम क्या है तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इस सभा का काम क्या होता है हमारे देश की कानूनी ववस्ता का भार लोकसरकार पर होता है इसमें लोकसभा का एहम योगदान रहता है सारे बिल कानून बनने से पहले लोकसभा में पास होते हैं जिसके बाद उन्हें राजी सभा में पास होना होता है सरकार का पर्स जो की मनी बिल होता है ये केवल लोकसभा में पास होता है और राजी सभा इसमें सिर्फ सजेशन्स दे सकती है जो की लोगसभा के उपर होती है इसके अलावा फाइनल्स बेल भी केबल लोगसभा में ही पास होता है आपको जानकर हिरानी होगी कि सरकार लोगसभा के प्रती जवाब दे होती है लोगसभा ही वह सदन है जिसका नाम आपने अकवारो और नीउसेनल्स पर सुना होगा सदन का पहला घंटा ही कोश्चन आवर्स कहा जाता है अगर लोगसभा के सदस ये पाते हैं कि सरकार सही तरीके से काम नहीं कर रही है तो वह सदन भंग कर सकते हैं हमारे देश के राष्टपती और राष्टपती सदन के स्पीकर और डेपिटी स्पीकर के चुनाव में लोगसभा भाग लेती है। इतना ही नहीं, लोगसभा राष्टपती को impeachment के द्वारा अपने पद से हटा सकती है। और राजी सभा के साथ ये सुप्रीम कोड के चीफ जस्टिस को भी अपने पद से हटा सकती है। तो अब आप जानते हैं कि लोक सभा क्या है और इसकी एहमियत क्या है। तो आईए आप मैं आपको बताता हूँ इसके तीन सत्र के बारे में। सबसे पहला होता है बजट शेशन जो कि फरवरी से मई तक होता है। दूसरा होता है मानसून शेशन जो कि जुलाई से सितंबर तक होता है। और तीसरा होता है विंटर शेशन जो कि अक्टूवर से जनवरी तक होता है। इन सत्रों में देश के लिए कई एहम निर्णाय लिये जाते हैं। अपने सुझाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें और इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें।